Before, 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 before.
और ये है आफ्टर लुक, सब कुछ एकदम neat and clean, picture perfect, कुछ कुछ ऐसा जैसा इंस्टाग्राम के घरों में दिखता है। लग रहा है ना कुछ कुछ इंस्टाग्राम वाला या पिंटरेस्ट वाला घर लग रहा है या नहीं? प्लीज़ नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। अब ये है आफ्टर लुक, सब कुछ अच्छे से नीटली क्लीन, सब कुछ वेल प्रेजेंटेड। देखिए ज़रा क्लीन है कि नहीं? हम्म, बिल्कुल क्लीन है, सिंक भी एकदम परफेक्ट। हे गाइस, मैं हूं मीना और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। और आप सोच रहे होंगे आज ये मैं कहाँ पहुंची हुई हूँ, क्योंकि ये मेरे घर की किचन तो है नहीं। जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो मुझसे जुड़े हुए हैं, वो जानते हैं कि मेरी किचन कौन सी है। तो गाइस, मैंने आपको पहले भी बताया था कि मैं काफ़ी टाइम से जो है वो अपना व्लॉग चैनल शुरू करने की सोच रही थी और बताया था कि लगभग डेढ़ साल से मैं वीडियो रिकॉर्ड भी कर रही थी, लेकिन कुछ ना कुछ परिस्थितियाँ ऐसी बन जाती थी कि मैं उनको अपलोड नहीं कर पा रही थी। तो आज मैंने सोचा कि क्यों ना मैं वो अपनी पुरानी वीडियोज़ सारी धीरे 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 करके अपलोड करनी शुरू करूँ, ताकि एक तो फ़ोन की मेमोरी बिल्कुल ख़त्म हो रही है और नया कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हो पा रहा है। तो एक तो ये मेरे जो इतनी मेहनत से मैंने चीज़ें रिकॉर्ड की हुई हैं वो सारी की सारी जो है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँगी, और दूसरा इनको फिर मैं साइड कर दूँगी ताकि अपने फ़ोन से डिलीट भी कर सकती हूँ, ताकि मेरे फ़ोन में थोड़ी सी जगह बन जाए और मैं लेटेस्ट आपके साथ शेयर कर सकूँ। तो सबसे पहली तो बात आपके दिमाग में आ रही होगी कि ये मैं हूँ कहाँ पर। ये मैं हूँ पौंडीचेरी में। जी हाँ, ये मैं पौंडीचेरी में हूँ, जहाँ पर आ, मैं गई हुई थी आ, और यहाँ पर मैं रुकी थी पूरा एक साल के लिए। जी हाँ, पूरे एक साल के लिए बिल्कुल अनजान शहर में, जहाँ पर ना कोई जान पहचान है, जहाँ की भाषा अलग है, जहाँ का कल्चर अलग है, एनवायरनमेंट अलग है, सब कुछ अलग होते हुए भी वहाँ पर पूरा एक साल मैं वहाँ पर रुकी। और कैसे मैंने मैनेज किया, क्या परिस्थितियाँ रही, आ, ये सब कुछ मैं आपके साथ इसमें शेयर करूँगी, क्योंकि अपनी सारी जर्नी जो है वो मैंने रिकॉर्ड की थी, क्योंकि मुझे लगता था कि वहाँ पर और कोई काम तो है नहीं कि चलो मैं अपनी शूट्स ही कर लेती हूँ। ऐसा नहीं है कि यूट्यूब मेरे लिए नया है, पहले भी मेरा एक चैनल था आ, मीना ज़रीना नाम से, आज भी वो चैनल है, पर मैं उस पर एक्टिवेट नहीं हूँ अब काफ़ी टाइम से। उसके पीछे भी बहुत सारे रीज़न्स रहे हैं जिनकी वजह से वो चैनल मुझे छोड़ना पड़ा। और ये सब बातें मैं फिर कभी अगर आप इंटरेस्टेड होंगे तब आप लोगों से शेयर करूँगी। फ़िलहाल मैं आपसे शेयर कर रही हूँ कि कैसे मैंने एक बिल्कुल अनजान शहर में, जहाँ पर मैं किसी को जानती भी नहीं थी और मैंने ये अपना पूरा एक साल बिताया, कैसे मैंने सरवाइव किया, जहाँ पर मेरे पास साधन भी नहीं थे। तो सबसे पहले तो जो ये आप घर देख रहे हैं, ये घर मैंने ओ एल एक्स के थ्रू ही लिया था। शहर में पहुँचने से पहले ही ये home stay करके कुछ उनका था जो वाकई मुझे बहुत महंगा पड़ा था। और मैं चाहती तो होटल में भी रह सकती थी, लेकिन क्योंकि ये उतना ही महंगा पड़ रहा था। लेकिन क्या था कि होटल में आप अपना सारा सामान अरेंज नहीं कर सकते हो। एक्चुअली क्या था कि मेरी बेटी वहाँ पर पढ़ रही थी और उसे मेरी जो है वो ज़रूरत थी, तो वो कुछ टाइम चाहती थी कि मैं उसके साथ रहूँ और मैं वो हॉस्टल को जो है वो छोड़ना चाह रही थी।
It's all nicely done.
तो मैं इसीलिए उसके पास चली गई थी और एक साल तक मैं उसके साथ रही। और ये उसी उसी टाइम की ये Journey है जब मैंने ये सब कुछ struggle किया।
Uh-oh. But this I have to do.
तो फ़िलहाल आप ये जो घर देख रहे हैं ये एक home stay घर था।
Okay.
और इस home stay में मेरा लगभग डेली का किराया जो है वो एक हज़ार रुपया था, काफ़ी महंगा था। और आ, मैं क्योंकि एकदम अनजान शहर में थे, क्या करें कहाँ जाएं कुछ भी पता नहीं था। और दूसरा ये जगह जो है वो उसके कॉलेज से भी लगभग साढ़े चार किलोमीटर दूर थी, लेकिन स्टिल क्योंकि हमें अचानक से वहाँ जाना पड़ा और कोई रास्ता नहीं था, मुझे ये था कि एक बार चलते हैं, जा कर के देखते हैं और फिर देखेंगे कि धीरे धीरे हम कैसे सेटल होते हैं और कैसे क्या करते हैं। तो ये वहाँ पर उन्होंने लगभग फुली फर्निश्ड वो था, इसीलिए हमने इसमें रहना प्रेफर किया। देखिए आप देख रहे हैं किचन में भी लगभग ज़रूरत का सारा सामान है, इवन माइक्रोवेव है, राइस कुकर है और ट्रे है, कुछ छोटे मोटे ज़रूरत के बर्तन भी हैं। तो इंडक्शन मेरे पास था ही, तो मैंने इस तरीके से जो है वो अपना काम वहाँ पर चलाया। इंडक्शन पर ही खाना बनाया और इंडक्शन पर खाना बनाना ही अपने आप में एक स्ट्रगल है। ये सब कुछ भी मैं धीरे धीरे आगे आप लोगों से शेयर करूँगी कि कैसे इंडक्शन पर खाना बनाने में मुझे घंटों लग जाते थे। और बाकी भी मैं अपनी जर्नी आप लोगों से शेयर करती रहूँगी कि आ, कैसे क्या हमने सब स्ट्रगल झेला और सब कुछ मैनेज किया। और फ़िलहाल तो आप ये देख रहे हैं कि मैं तड़का लगा रही हूँ। ये जो बर्तन है जिस पे मैं तड़का लगा रही हूँ ये भी ऑनर नहीं प्रोवाइड किए हुए हैं। ऑफ कोर्स जब एक हज़ार रुपया रोज़ के मैं दे रही हूँ तो बेसिक फैसिलिटीज़ तो मिलना बनता है। और यहाँ पर मेरे पास वॉशिंग मशीन भी थी और बाकी और भी कुछ ज़रूरत की चीज़ें जैसे आरओ भी लगा हुआ था, बेड भी था, एक प्रोजेक्टर भी था। मतलब आप जिसे कह सकते हैं कि जैसे एक बसा बसाया घर मिल गया था और हमें बस जस्ट अपने कपड़े लेकर के वहाँ जा कर के रहना था। तो क्योंकि अचानक से एकदम नए शहर में जाना पड़ रहा था तो मुझे ये सबसे सही तरीका लगा। ऑल्दो बहुत महँगा, बहुत एक्सपेंसिव था ये तरीका, लेकिन मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था क्योंकि होटल में रह कर के आप घर जैसा ना तो अपने बच्चे को खाना दे सकते थे और ना घर जैसी उसको फीलिंग आ सकती थी। तो मैंने सोचा कोई बात नहीं, होटल जैसा ही समझ लेते हैं, बट एटलीस्ट घर का खाना तो होगा। तो मैंने इसी को प्रेफर किया। तो वहाँ जा कर के रहने के बाद धीरे धीरे जैसे जैसे जो जो समझ आता रहा वो मैं करती रही। तो इसी सीरीज़ के कुछ आगे व्लॉग्स मैं आप लोगों से शेयर करूँगी, तो प्लीज़ आप अगर आप लोगों को अच्छे लगते हैं, आप लोगों को इंटरेस्ट आता है तो प्लीज़ आप मेरे साथ बने रहिए और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। पौंडीचेरी की कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें भी दिखाऊंगी, कैसे गुड एक्सपीरियंस हुए और कैसे वर्स्ट एक्सपीरियंस हुए वो भी आप लोगों को बताऊंगी। और फ़िलहाल तो ये मैं बना रही हूँ अपने home stay, Pondicherry home stay में आ, अपना पहला खाना, और जो है शायद दाल और चावल, आ, क्योंकि मैं बहुत दिनों बाद <laughs> इस वीडियो को देख रही हूँ तो मुझे देख करके खुद भी याद नहीं आ रहा है कि ये क्या है। और I think दाल चावल ही बनाए थे मैंने सबसे पहले, और देखते हैं ये क्या है, फाइनली बन करके रेडी होता है। और मैं आप लोगों से अपने और भी इस तरीके के ये सारे ब्लॉग्स जो हैं वो शेयर करूँगी। इसमें कुछ टूर एक्सपीरियंसेस भी हैं जो मैंने वहाँ पर गई। मैं नया शहर था हालांकि, बट लेकिन स्टिल एक बहुत ही सुंदर शहर है और ऑब्वियसली महंगा तो बहुत है। और बाकी क्या-क्या मैंने वहाँ पर अच्छा और बुरा फील किया या जो जो कुछ भी देखा वो सब मैं आपको बताऊंगी। तो मेरे एक्सपीरियंसेस जानने के लिए और शायद ये आपके लिए भी हेल्पफुल हो, क्योंकि अगर आप लोग भी कभी कहीं जाते हैं आ, किसी नए शहर में अचानक से किसी भी मजबूरी या किसी भी रीज़न की वजह से अगर आप लोगों को भी ऐसा कुछ करना पड़ता है और home stay की फैसिलिटीज़ वहाँ पर अवेलेबल हैं, तो शायद मेरी ये नॉलेज आप लोगों के लिए कुछ हेल्पफुल साबित हो। और अगर आपको लगता है किसी और को इसकी ज़रूरत है, आ, किसी के बच्चे हॉस्टल में रहते हैं या कुछ भी ऐसा कोई भी रीज़न है, या आप वेकेशन के लिए ही home stay को प्रेफर करते हैं, तो प्लीज़ आप उनसे मेरा ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट के बिना मेरे लिए ग्रो करना काफ़ी मुश्किल होगा। और बिल्कुल सही, मैंने छोले ही बनाए थे और ये जो है वो कुकर को देख करके मुझे याद आ रहा है कि इसमें छोले ही होंगे पक्का, छोले नहीं होंगी तो दाल होगी।
आप कहेंगे कि मैंने पहले वीडियो देखना चाहिए था, बाद में वॉइस ओवर करना चाहिए था, लेकिन जो मज़ा रैंडम बात करने में है ना, वो मज़ा प्री प्लान नहीं है। इसीलिए मैं कभी भी स्क्रिप्ट नहीं करती हूँ अपने किसी भी व्लॉग के लिए। जब मैं इसकी वॉइस ओवर कर रही होती तो जो जो पिक्चर आती है, ओ छोले <laughs> मैंने कहा था ना छोले होंगे पक्का, क्योंकि छोले चावल जो है वो आ, मतलब मेरी बेटी का भी फेवरेट है। और ये देखिए जो मैं बना रही हूँ फर्स्ट तो क्या समस्या हो रही है, शायद आप भी देख रहे होंगे कि कुकर के ढक्कन पर विसल नहीं है और ये उसकी विसल जो है वो गुम हो गई थी। अब नया शहर फर्स्ट डे, और फर्स्ट डे तो नहीं था, वहाँ पर गए मुझे दो दिन हो चुके थे, क्योंकि एक एक नाइट तो हम छुप छुपा कर उसके हॉस्टल में ही रुके थे और अगले दिन हम उसका सामान लेकर के, वो अपना कॉलेज लगा रही थी और मैं उसका सारा सामान लेकर के यहाँ home stay में आ गई थी। तो जब मैं सब वो बना रही थी, मैनेज कर रही थी, तो मुझे पता चला विसल नहीं है और मैंने उससे पूछा कि बेटा विसल नहीं है सामान में, तो उसने बोला कि गुम हो चुकी है। तो अब नया शहर, नई जगह, विसल, बर्तनों की दुकान ढूंढना भी मुश्किल था। तो मैंने सोचा कि चलो आज तो बना ही लेते हैं, क्योंकि उसकी डिमांड थी कि छोले चावल बनाना। तो मैंने सोचा जैसे तैसे आज बना लेते हैं, कच्चे पक्के जैसे भी बनेंगे। और कोशिश करके ये मैंने बना ही लिए, लगभग गल ही चुके हैं छोले और साथ में पक्का मैंने बनाए होंगे चावल। और ये बहुत देर तक सिर्फ खाली गैस की फ़ोटो आ रही है, जो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही है, और शायद इसे मैं कट ही कर देती हूँ।
और इसे मैं हटा देती हूँ और ये।
साथ में मैंने बनाए हैं चावल और ये है मेरा home stay का पहला खाना। जी हाँ, छोले चावल, साथ में मैंने काटी है थोड़ी सी सैलेड। तो बाकी अपडेट्स के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।